7 strong signs that you are going to crack me पहला, you have your own notes आप दूसरे के notes से नहीं पढ़ते हैं, आपने खुद के notes से पढ़ते हैं 2nd point, जब आप बहार मजे करने जाते हैं, या घुमने जाते हैं एंड में आपको regret ही होने रग जाता है कि क्यों मैंने time waste कर दिस अच्छा में पढ़ लेता 3rd point, आपके study hours जिसमें self study प्लस lecture जो आप देखते हो, वो combined होके आराउंड 10 से 12 घंटे होने चाहिए इससे जादा है तो very good पर 10 से 12 घंटे होने चाहिए 4th sign, आपकी NCRT, highlighters, underlines, key notes, छोड़-छोड़े questions से भरी हुई है 5th sign, आपकी preparation में backlogs या तो बिल्कुल नहीं है या फिर बहुत ही कम backlogs है 6th point, आपके पास अपनी खुद की personal mistake copy है जिसमें आप तनी सारी गलते हो जो भी आप test में करते हो 7th point, आप एक policy mindset के साथ preparation करते हो, आपको excitement होती है, आपको मज़ा आता है पढ़ने में